नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? Salt2Taste में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएँगे तीन इंग्रेडिएंट से बनने वाली दो बहुत ही आसानी से बनने वाली चटनी। इन दोनों चटनियों को हम लोग एयर टाइट कंटेनर में रख के फ्रिज में रख सकते हैं एक महीने तक के लिए। हम आज बनाएँगे खटाई और मिर्ची की चटनी और मूंगफली और मिर्ची की चटनी। आइए अब चटनी बनाने की विधि देख लेते हैं। कली वाली खटाई की चटनी बनाने के लिए हम लोग ने कली वाली खटाई एक कटोरी लिया है, एक कटोरी मिर्ची ली है और एक कटोरी लहसुन लिया है। तीनों सेम प्रपोर्शन में लिया है। आप कली वाली खटाई के जगह आमचूर भी यूज़ कर सकते हैं। इस कली वाली खटाई को हमने एक घंटे के लिए पानी में भिगो के रख दिया था ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। आप मिर्ची कम या ज़्यादा ले सकते हैं अपने स्वाद के अनुसार। हमने एक पैन लिया है जिसे मीडियम फ्लेम पे रखा है। इसमें हमने दो टीस्पून सरसों का तेल डाला है। आप कोई भी तेल डाल सकते हैं। अब हम इसमें एक कटोरी लहसुन डालेंगे और उसे थोड़ा सा भून लेंगे। अब हम इसमें एक कटोरी खटाई डालेंगे और उसे भी थोड़ा सा चला लेंगे। फिर इसमें हम एक कटोरी मिर्ची डालेंगे। आप अपने स्वाद के हिसाब से कम मिर्ची, ज़्यादा मिर्ची डाल सकते हैं। अब इसमें दो टीस्पून नमक डालेंगे और फिर इसे मिलाकर हम ढक के पकने के लिए रख देंगे थोड़ी देर। हम इसे चार से पाँच मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं और देखिए हमारी चटनी अच्छे से पक गई है। अब हम इसे एक मिक्सर जार में निकाल कर पीस लेंगे। हमें अपनी चटनी को दरदरा बनाना है और महीन नहीं पीसना है, इसलिए हम इसे सिलवट्टे पे भी कूट सकते हैं। यहाँ हम मिक्सर जार का यूज़ कर रहे हैं, इसलिए हम इसे दो दो तीन तीन सेकंड के लिए चलाकर बंद कर देंगे और दरदरा होने तक पीसेंगे। हमें अपनी चटनी को इस तरह से पीसना है कि ये दरदरी रहे और महीन ना बने। आप देख सकते हैं ये कितनी दरदरी है और इसमें हम पानी बिल्कुल नहीं डालेंगे, वरना हमारी चटनी बहुत ही गीली हो जाएगी। हमारी चटनी अब तैयार है। इसे हम लोग फ्रिज में एक एयर टाइट कंटेनर में एक महीने तक रख सकते हैं। अब हम मूंगफली की चटनी बनाएँगे। मूंगफली की चटनी बनाने के लिए हम लोग एक पैन चढ़ाएँगे मीडियम फ्लेम पे और उसमें दो टीस्पून तेल का डालेंगे, सरसों के तेल का। आप कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें एक कटोरी लहसुन डालेंगे और उसे थोड़ा भून लेंगे। फिर एक कटोरी मिर्चा का डालेंगे। मिर्चा आप अपने स्वाद अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें दो टीस्पून नमक के डालेंगे। अब हम इसे पकने के लिए दो से तीन मिनट के लिए छोड़ देंगे। तीन मिनट हो गया है तो अब हम इसमें एक कटोरी मूंगफली का डालेंगे और मूंगफली को पाँच मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे ढककर।
अब हमारी चटनी तैयार हो गई है और अब हम लोग फ्लेम को स्विच ऑफ़ कर देंगे। अब हम इसे मिक्सर जार में डालकर दरबरा पीस लेंगे। देखिए, हमारी चटनी को ऐसे दरबरा पीसना है, हमें बहुत इसे पतला नहीं करना है। हमारी चटनी तैयार हो गई है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लगा।